नमस्कार दोस्तों, आज हम इस वीडियो में UPTET/CTET के ऐसे इंपॉर्टेंट प्रश्नों को लेकर आए हुए हैं मैथ के, जो अक्सर परीक्षाओं में पूछ लिए जाते हैं। अब देखिए, पहला सवाल आपका फ्रैक्शन का क्वेश्चन दिया गया है। यदि एक भिन्न के अंश को 20% और उसके हर को 25% बढ़ा दिया जाता है तो भिन्न तीन बटे पाँच हो जाता है, मूल भिन्न क्या होगी। अब देखिए, यहाँ पर अंश को बोला गया 20% बढ़ाते हैं और हर को बढ़ाते हैं 25%, उसके बाद भिन्न का मान तीन बटे पाँच हो जाता है, मूल भिन्न पूछा गया। इस टाइप के सवाल हर साल पूछे जाते हैं। देखिए कैसे लगाना है। सबसे पहले देखो, हमने भिन्न को मान लिया कि एक्स अपान वाई, ये हमारी क्या है, फ्रैक्शन रही होगी। अब देखो यहाँ पर बोला है ना 20% बढ़ा दिया जाता है, यानी 100% अपने आप में दोस्तों कंप्लीट वैल्यू होती है, ठीक है ना। तो जब भी बढ़ाने की बात बोलेगा ना तो 100 को आप मान लीजिएगा कि पहले से आपके पास है, इसके बाद जितना बढ़ाए 100 में से जोड़ दीजिएगा। तो 20% बोला है अंश में बढ़ाया जाता है, इसका मतलब 100 में से 20 जोड़ देंगे तो आप कहेंगे 120% हो गया। मतलब जितना परसेंट कहे उतना 100 में आप जोड़ दीजिए, अगर कम की बात कहेगा तो 100 में माइनस कर दीजिएगा। अब देखो यहाँ पर गुणा करके लिखना है, यहाँ पे भी गुणा करके लिखेंगे। हर में बोला है 25% बढ़ा दिया जाता है, इसका मतलब हर वाला कितना मान हो जाएगा 125%, और इसी की जो वैल्यू है क्वेश्चन में दिया गया है तीन बटे पाँच हो जाता है। बस इतना आप कर लेना है। अब आपका आंसर लग गया, परसेंटेज से परसेंटेज कट गया, ठीक है ना। आप पाँच से काटेंगे तो कितना आएगा, पाँच दूनी दस, पाँच चौको बीस। यहाँ पे काटेंगे पाँच दूनी दस, पचौम पच्चीस, ठीक है ना। अब इसको और सिंप्लीफाई कर सकते हो, तीन एक कम तीन, तीन अट्ठे कितना आएगा, चौबीस आएगा, पाँच एक कम पाँच, पचौम पच्चीस, ठीक है ना। ये हमारा कितना आ गया, x upon y into eight, और यहाँ पर क्या बचा है इंटू फाइव, ठीक है ना, बराबर में एक आया है। अब आप कहेंगे पाँच ऊपर चला जाएगा, आठ नीचे आ जाएगा, यानी एक्स अपान वाई का मान कितना हमारा हो जाएगा, पाँच बटे आठ। देख रहे हैं ना कितना सिंपल तरीके से आपका सवाल लग गया। तो इसका प्रश्न का राइट आंसर क्या हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पहला। तो उम्मीद है दोस्तों समझ में आ गया होगा। इस टाइप के जब भी सवाल आए तो आप ऐसे ही लगाइएगा। इसी टाइप के देखिए एक और सवाल हम लेकर आए हुए हैं ताकि आपका और अच्छे से कॉन्सेप्ट क्लियर हो जाए। यहाँ पर देखिए लिखा हुआ है, साफ साफ लिखा हुआ है, देखिए दस परसेंट। यहाँ पर थोड़ा सा क्वेश्चन को और दिखा देते, ये देखो लिखा हुआ, अब आपको दिख रहा होगा। लिखा हुआ यदि किसी भिन्न के अंश को 20% कम तथा हर को 10% अगर बढ़ा दिया जाता है तो भिन्न का मान सोलह बटे पचपन हो जाता है, भिन्न का मान क्या होगा। देखिए उसी टाइप का सवाल है। सबसे पहले हम देखो भिन्न को मान लेंगे एक्स अपान वाई है, अंश को 20% कम किया गया, 20% कम का मतलब होता है 80%, ठीक है ना, सौ में से बीस घटा देंगे। हर की बात करते हैं ना तो हर में बोला गया दस परसेंट बढ़ा देते हैं, यानी एक सौ दस परसेंट लिख देंगे, इतना तो आप कर ही लेंगे। और बराबर में इसका मान लिखा हुआ है सोलह बटे कितना हो जाता है, पचपन हो जाता है। अब आप परसेंटेज से परसेंटेज काट देंगे, जीरो जीरो काट देंगे, ग्यारह कम ग्यारह, ग्यारह पच्चीस कितना होता है, पचपन होता है, आठ एक कम आठ, आठ दूनी सोलह। देख रहे हैं ना, एक लाइन में ही आपका सवाल सॉल्व हो गया। और एक्स अपान वाई की वैल्यू हमारी कितनी आ गई, दो बटे पाँच होगी। बस यही इस प्रश्न का राइट आंसर हो जाएगा, ऑप्शन नंबर पहला। तो उम्मीद है दोस्तों समझ में आ गया होगा। अब देखिए जो अब दूसरे टाइप जो हम प्रश्न करा रहे हैं, ये प्रश्न भी आपके परीक्षा में पूछे जाते हैं अक्सर। देखिए इन्हें कैसे लगाएंगे।
यहाँ पर देखिए इस तरीके से लिखा होगा, अठारह सही तीन बटे चार में कितने चतुर्थांश हैं या कितने एक बटा दो हैं या कितने तीन बटा चार हैं, इस लैंग्वेज में भी सवाल सीटेट में पूछे जाते हैं। तो देखिए कैसे आपको लगाना है। सबसे पहले देखो अठारह से तीन बटे चार लिखा है ना, तो इसको आप ऐसा करिए, इसको आप फ्रैक्शन में कन्वर्ट कर लीजिए। तो अठारह चौको बहत्तर, तीन पचहत्तर, ये तो आप जानते ही होंगे, पचहत्तर बटे चार आ गया। यहाँ पर भाग का साइन लगाएंगे। चतुर्थांश का मतलब होता है एक बटा चार। क्या मतलब होता है? एक बटा चार। कुल मिला के कितने, जो भी कितने के आगे लिखा होगा उसको आपको डिवाइड करना है। अगर कह देता कितने एक बटा दो हैं तो यहाँ पर एक बटा दो हो जाता। चतुर्थांश लिखा हुआ है इसका मतलब एक बटा चार होता है। अब देखिए गुणा वाले के नंबर को आप जानते ही होंगे, गुणा वाले को भाग को ए, भाग वाले गुणा अगर हमें बनाना है तो इस नंबर को हम क्या कर देते हैं, उल्टा कर देते हैं, यानी एक बटा चार है तो रेसिप्रोकल इसका क्या हो जाएगा, चार बटा एक हो जाएगा। चार से चार आपका कैंसिल हो गया। अब आप कहेंगे इसका राइट आंसर कितना आ गया, सेवेंटी फाइव आ गया, जो कि ऑप्शन नंबर पहला आपका करेक्ट है। इसी टाइप का हम और सवाल करवाते हैं ताकि आपका कॉन्सेप्ट और अच्छे से क्लियर हो जाए। यहाँ पर भी देखिए सीटेट में पूछा जा चुका है दो हज़ार पंद्रह एग्जाम में। देखिए दोस्तों हर सवाल हर ईयर में वही घूम घूम के पूछते रहते हैं, बस उसकी वैल्यू आपकी बदल देते हैं, कॉन्सेप्ट आपके वही हैं। छः बटे पाँच लिखा हुआ है, इसे लिख लेंगे, भाग बनाएंगे एक बटा दस, ऐसे कर लेंगे, कोई दिक्कत नहीं है। अब लिखेंगे छः बटा पाँच, भाग के साइन को हमने बताया गुणा बनाना है तो दस बटा एक कर देंगे, पाँच एक कम पाँच, पाँच दूनी दस, और इसका आंसर हमारा आ जाएगा बारह। कितना आ जाएगा बारह, जो कि ऑप्शन नंबर सी वाला सही है। चलिए एक और सवाल है, लास्ट सवाल है, इसको भी देख लेते हैं अच्छे से। तीन सही एक बटा तीन में कितने एक बटा छः है, तो पहले इसको तोड़ेंगे तो कितना आएगा, तीन त्रिका नौ, एक दस बटा तीन आएगा, यहाँ तक कर लेंगे। अब देखिए हम सीधे गुणा कर रहे हैं, यहाँ पर भाग एक बटा छः होता है ना, आप डायरेक्ट करिए छः बटा एक, ऐसे कर लीजिए, तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः। अब देखिए भाग देने कोई जरूरत ही नहीं ना, क्योंकि आप सीधे गुणा करिए, उल्टा कर दीजिए जो नंबर लिखा हो, इससे आपका टाइम भी बचेगा और जल्दी आपका लग जाएगा। तो इसका आंसर कितना हो जाएगा, इसका आंसर कितना आया था, तीन त्रिका नौ, दस बटा तीन था ना, और यहाँ पर छः बटा एक किया था, तो तीन एक कम तीन, तीन दूनी छः, यानी बीस आया था, ठीक है ना, कितना आया था बीस। तो इस प्रश्न का राइट आंसर कितना हो जाएगा, ऑप्शन नंबर तीसरा। तो उम्मीद है दोस्तों ये बात आपको समझ में आ गई होगी। अगर इस टाइप के सवाल अगर परीक्षाओं में आते हैं तो उम्मीद है आप जरूर लगा लेंगे। और इसके आगे जो और भी सवाल अच्छे अच्छे बनते हैं अगले वीडियो पे कवर करेंगे। वीडियो अगर अच्छा लगा हो तो वीडियो को सभी लोग लाइक शेयर भी कर दीजिएगा। और इसके अलावा कुछ और भी सवाल वगैरह हो, पूछना हो, सवाल समझ में ना आए तो कमेंट करके पूछ सकते हैं। वीडियो देखने के लिए दोस्तों धन्यवाद।